हलो फ्रेंड्स वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल और आज हम जो प्रोडक्त आपको रिव्यू के लिए लाए हैं रिव्यू प्लस अन्बॉक्सिंग प्लस डैमो जो देंगे हम वो है आपका टाटा बोल्टास 1.5 टन 3 स्टार इंवर्टर एसी और यहां पर आप देख सकते हैं इसकी डिस्क्रिप्शन जैसे कि आप देख सकते हैं यह मॉडल है आपका जून 2022 का 183V XA-ZX जैसे कि आप देख सकते हैं और इसी के साथ अब हम इसे अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हुए और हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए थैंक्यू और यहां पर बोल्टास की टीम इस प्रोड़क्ट को अन्बॉक्सिंग करती हुई यह हमारा डेट टन 3 स्टार इंवर्टर एसी है 2022 मॉडल और यहां पर और यह इसका इंडोर यूनिट है जो की अभी यहां पर वॉल पर लगे नहीं जा रहा है और इसकी अब हम आपको चैनल पर बने रही है इसके साथ हम आपको इसके इंस्टालेशन और डेमो का पूरा प्रोसेस शेयर करेंगे यहाँ पर अन्बॉक्सिंग करते हुए और यहाँ पर फेम के वोल्टास टीम के एक इंस्टालेशन हैड हमारे साथ जुड़े है जो कि हमें बताएंगे यह कौन सी पाइब है दोस्त यह कोजी पाइब है जैस पाइप और यह वाली यह हमारी कूलिंग के काम आएगी मेरे ख्याल से और यहाँ पर अभी यह इसका बैक एंड स्पोर्ट दे रहे हैं यह आपकी आगी ड्रेंड पाइप जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर इसका स्टेंड लगा दिया हुआ है हमने और यहां पर इसका इंडोर यूनिट को फिक्स करते हुए हमारे मुनीश जी बोल्टास टेक्निशन और यहां से पाइप जाएगी बाहर को यहां से इसका आउटर के साथ कनेक्शन दिया जाएगा यह रहा हमारा बोल्टास 1.5 टन 3 स्टार इंवर्टर एसी कॉम्पैक्ट डिजाइन में आ रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारा एसी हो गया इंस्टॉल और यह अभी बहुत ही अच्छी कूलिंग करता हुआ और इसके साथ हमारा स्टेपलाइजर यह जो यहां पे लगा हुआ है 90 आप स्टेपलाइजर वैसे दो रिकमेंट नहीं करती है कंपनी बट हम तब भी रिकमेंट कर देते हैं सेफ साइड के लिए कभी पावर फ्लक्ट्वेशन होती है उस करके चलते हैं इसके रिमोट की तरफ जैसे कि आप देख सकते हैं इस रिमोट में आपको सबसे उपर देखना को मिल जाएगा इसका टेमपरेचर के टेमपरेचर के स्विच्च यहां पर हम टेमपरेचर कंट्रोल कर सकते हैं यहां से प्लस में और यहां से और यहां पर इसके मोड मिल जाएंगे जैसे कि आपको इसको अपने यह आ गया sleep mode on करने के लिए यह आ जाएगा इसका saver button यह होता है इसके code वगरा के लिए और यहाँ पे lamp वाला button यह होता है जैसे कि अभी यहाँ पे हमारा show कर रहा है अब हम इसको lamp button तबाएंगे तो यह light जो है वो off हो जाएगी यह आ गया इसके लिए and then turbo mode fast cooling के लिए and timer on set जैसे कि हमें कितना time की accordingly से चलाना है यह क्या करना है वो यहाँ से सेट कर सकते हैं और इसमें हमें आपको देखने को मिल जाएगा room temperature भी हम check कर सकते हैं जैसे कि अभी हमने इस पे देखेंगे तो 21 degree पे सेट किया और यहाँ पे अभी हम देखेंगे इसका temperature वाला बटन दबाएंगे तो यहाँ पे room temperature शो करेगा जो की आपके सामने है 28 degree Celsius शो कर रहा है और friends बहुत ही अच्छा और बहुत ही अच्छी रेंज के accordingly इस रेंज में यह बहुत ही compact डिजाइन में आपका 1500 से 200 स्केर फूट एरिया बहुत ही मज़े से company claim जो company के accordingly डेट सो से 200 स्केर फूट के एरिया को बहुत ही अच्छे से cooling कर सकता है और इसी के साथ दोस्तों हमारा review यहाँ पे होता है खतम don't forget to share subscribe and comment our channel और अगर आपको इसको purchase करना हो तो आप हमें DM भी कर सकते हैं हमारे smart choice electronics के page पे थैंक यू फ्रेंड्स